नहीं लगेगा चावल के निर्यात पर प्रतिबंध। जी हाँ, सरकार की चावल के निर्यात पर किसी तरह का प्रतिबंध लगाने की अभी फिलहाल कोई योजना नहीं है। घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए इस अनाज का पर्याप्त बफर स्टॉक देश के पास है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने के बारे में कुछ चर्चा जरूर हुई है, लेकिन अभी तक कोई फैसला नहीं लिया गया। सरकार द्वारा अभी किसी तरह का बैन लगाने की कोई संभावना भी नहीं है। चीन के बाद दुनिया का सबसे बड़ा चावल उत्पादक भारत वैश्विक व्यापार में 40 फीसद की हिस्सेदारी रखता है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार देश ने वित्त वर्ष 2021-22 में दो करोड़ बारह लाख टन चावल का निर्यात किया, जिसमें से उनतालीस लाख चार हजार टन बासमती चावल था। इस अवधि में देश में छह दशमलव एक एक अरब डॉलर मूल्य के गैर बासमती चावल का भी निर्यात किया गया। देश ने वर्ष 2021-22 में डेढ़ सौ से अधिक देशों को गैर बासमती चावल का निर्यात किया। वहीं कुछ राज्यों में कम बारिश के कारण इस खरीफ बुआई के मौसम में अब तक धान का रकबा छह फीसद गिर चुका है और छह फीसद गिरकर तीन सौ सतासठ दशमलव पाँच पाँच लाख हेक्टेयर रह गया है। ऐसे में चिंता जताई जा रही है कि फसल वर्ष 2022-23 में चावल का उत्पादन घट सकता है और व्यापारियों को डर है कि मौजूदा स्थिति केंद्र को चावल के निर्यात पर कुछ प्रतिबंध लगाने के लिए मजबूर कर सकती है, जैसा कि गेहूं के मामले में हुआ है। क्योंकि धान मुख्य खरीफ की फसल है और जिसकी बुआई जून से दक्षिण पश्चिम मानसून की शुरुआत के साथ शुरू हो जाती है और अक्टूबर से कटाई शुरू होती है। पिछले फसल वर्ष में चावल का उत्पादन बढ़कर तेरह करोड़ दो दशमलव नौ लाख टन हो गया, जो वर्ष 2020-21 में बारह करोड़ तैंतालीस दशमलव सात लाख टन था। पिछले कुछ वर्षों में भारी उत्पादन और उच्च खरीद के बल पर केंद्र के पास एक जुलाई तक बगैर मिलिंग वाले धान के बराबर चावल सहित चार दशमलव सात करोड़ टन का स्टॉक बचा हुआ है, जबकि एक जुलाई की स्थिति के अनुसार चावल के बफर स्टॉक की जरूरत एक दशमलव तीन पाँच करोड़ टन की ही थी। वहीं आपको बता दें कि पहले से ही केंद्र राशन की दुकानों के माध्यम से गेहूं की बजाय अधिक चावल की सप्लाई कर रहा है, क्योंकि इस मार्केटिंग ईयर में गेहूं की खरीद घटी है और वो घटकर एक दशमलव नौ करोड़ टन रह गई, जबकि एक साल पहले की इसी अवधि में यह खरीद चार दशमलव तीन करोड़ टन की हुई थी। गेहूं मार्केटिंग ईयर अप्रैल से मार्च तक होता है, लेकिन लगभग पूरी मात्रा में अनाज जून के अंत तक खरीद लिया जाता है। वहीं आपको बता दें कि प्रधानमंत्री कल्याण अन्न योजना के तहत सरकार दो रुपए किलो में गेहूं और तीन रुपए किलो में चावल उपलब्ध करा रही है। यह खाद्यान्न लगभग 80 करोड़ लोगों को उपलब्ध कराया जा रहा है। केंद्र एनएफएसए के तहत प्रति व्यक्ति प्रति माह पाँच किलोग्राम अनाज उपलब्ध करा रही है और इसके अलावा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत प्रति व्यक्ति पाँच किलोग्राम अनाज उपलब्ध कराया जा रहा है।
आपको बता दें कि गेहूं के संबंध में कमजोर स्टॉक की स्थिति और चावल उत्पादन में संभावित गिरावट के बीच अभी सरकार ने इस बारे में कोई फैसला नहीं लिया है कि इस तरीके की स्कीम्स जो है वो कंटिन्यूशन में रहेंगी या नहीं। बहरहाल व्यापारियों के मन में जो डर है कि चावल के निर्यात पर बैन लगाया जा सकता है, इसके ऊपर अभी फिलहाल कोई टिप्पणी सरकार की तरफ से नहीं दी गई है। तो माना यह जा रहा है कि अभी चावल के निर्यात पर कोई भी बैन लगने की गुंजाइश नहीं है। Bureau report, market times TV.